हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। सर्दियाँ शुरू होते ही हम सभी को सरसों का साग खाने का मन होता है, तो आज मैं आपके लिए एकदम ऑथेंटिक सरसों के साग की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप देख सकते हैं ये सरसों का साग बिल्कुल भी गीला नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है। अगर आप मेरी इस वीडियो को फॉलो करके सरसों का साग बनाएंगे तो आपका जो सरसों का साग है ना वो एकदम परफेक्ट बनेगा और टेस्ट भी एकदम ऑथेंटिक वाला आएगा। जो सरसों के साग की खुशबू आती है ना एक सरसों के साग में, वैसा वाला बनेगा एकदम। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, अच्छी लगे तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये सरसों का साग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है ये सरसों के दो बंडल। ये दोनों बंडल मिला के 600 ग्राम मैंने यहाँ पे सरसों ली है। इसी के साथ ही मैंने यहाँ पे पालक ले लिया है। पालक मैंने 300 ग्राम लिया है। जितना सरसों होता है उसका आधा पालक लेना है और 250 ग्राम मैंने यहाँ पे मेथी ली है। जितना पालक है उसका आधा आपको मेथी लेना होता है। अगर आपके पास बथुआ अवेलेबल है आपके मार्केट में तो आप बथुआ भी ले लें। मेरे यहाँ आजकल बथुआ नहीं आ रहा है तो इसलिए मैं बथुआ यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। सरसों का साग खरीदते समय आपको ध्यान रखना है कि पतली डंडी वाला खरीदें, ज़्यादा मोटी मोटी डंडियों वाला साग आपको नहीं खरीदना है। अब हम इसे धो के बारीक बारीक अच्छे से काट लेंगे। पहले हमें इसे अच्छे से वॉश करना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सरसों है, इसको मैंने धो के अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है। ये पालक है, इसको भी मैंने धो के अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है और मेथी को भी मैंने धो लिया है और अच्छे से इसके पत्ते पत्ते निकाल लिए हैं। ज़्यादा मोटे मोटे डंठल आपको किसी के नहीं लेने हैं, पतली पतली डंडियाँ और पत्तों को ही खाली आपको बारीक बारीक काट के लेना है। अब एक प्रेशर कुकर ले लेंगे, उस पर हम ये सारा साग जो है ट्रांसफ़र कर देंगे। सरसों, पालक, मेथी जो भी हमने लिया है ना, ये सारा हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से। फ्रेंड, जब भी हम कभी साग बनाते हैं तो हम हरी मिर्ची और लहसुन अदरक साग के साथ ही उबालते हैं, लेकिन आज मैं आपको ये दूसरे तरीके से बनाना सिकम बता रही हूँ। अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना तो आपका साग और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे, आधा से पौने गिलास के करीब मैंने इसमें पानी डाला है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि साग में अपना पानी होता है, वो पानी काफ़ी छोड़ता है। अब हम इसे प्रेशर कुकर को गैस पे रख देंगे और इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, या फिर एक छोटा चम्मच या फिर डेढ़ छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर अभी मैं और कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, ना सरसों, ना लहसुन, ना अदरक, ना हरी मिर्ची, बस खाली अब हम सिर्फ साग को पकाएंगे। अभी हम इसे प्लेट से ढक देंगे क्योंकि ये काफ़ी ओवरलोडेड है। जब थोड़ा सा साग गल जाएगा ना तब हम इसका प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं साग थोड़ा सा नीचे बैठ गया है। तो अब हम इसे एक बार अच्छे से मिला भी देते हैं क्योंकि हमने इसमें नमक डाला था। बस नमक डाल के बस इसको एक बार अच्छे से मिलाना है। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाने के बाद आपको क्या करना है, दो सीटी इसमें हाई फ्लेम पे लेनी है। फिर उसके बाद लो फ्लेम कर देंगे और लो फ्लेम पे 15 से 20 मिनट तक के लिए साग को अच्छे से पकने देंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने देंगे। जब प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साग हमारा बहुत अच्छे से गल गया है और देख सकते हैं आप काफ़ी पानी भी छोड़ा है साग ने, लेकिन आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये पानी हम इसी में यूज़ कर लेंगे।
साग हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। अब यहाँ पे मैंने ये आधे से पौना कप के जितना मक्की का आटा लिया है, इसे थोड़ा-थोड़ा करके हम इस तरह से देखिए छिटकते हुए डालना है। एक जगह सारा मक्की का आटा आप ना डालें, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इस तरह से जो घोटनी होती है ना, ये रही, इससे आपको साग को घोटते भी जाना है। ये देखिए साग हमारा बहुत अच्छे से गला हुआ है, तो ये बहुत जल्दी घुट जाएगा। आपको इसको घोटने में सिर्फ पाँच से सात मिनट ही लगेंगे। और ये देखिए इस तरह से ही जो हमने मक्की का आटा लिया है, ये थोड़ा-थोड़ा इसमें छिड़कते जाएंगे। एक बार में सारा मक्की का आटा आपको नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा इस तरह से छिटकते जाएं और इस साग को आप घोटते जाएं। अगर आप सारा मक्की का आटा एक बार में डाल देंगे ना तो उसकी गुठलियाँ पड़ जाएंगी और फिर वो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो इसी तरह से आप थोड़ा-थोड़ा मक्की का आटा डालते जाएं और इसको घोटते जाएं। आधा या पौना कप से ज़्यादा अब इसमें मक्की का आटा बिल्कुल भी ना यूज़ करें। यहाँ पे आप चाहें तो इस तरह से जो ये पाव भाजी मैशर या फिर आलू मैशर होता है ना, इससे आप इस साग को भी घोट सकते हैं। इससे भी साग बहुत अच्छे से घुट जाता है। अगर आपके पास मक्की का आटा नहीं है तो आप चाहें तो इसकी जगह पे भुना हुआ बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। और इस साग को, इतने साग को बनाने के लिए मैंने आधा कप यहाँ पे मक्की का आटा यूज़ किया है, बाकी मैंने रख लिया है। पौना कप मैंने मक्की का आटा लिया था जिसमें से मैंने आधा कप डाला है। और अब आप साग की कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। जो पहले हमें ये पानी पानी जैसा लग रहा था ना, अब बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। अब हमें क्या करना है, अब हम इसे ढक के रख देंगे कम से कम आधे से पौने घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे एक घंटे के लिए भी इसी तरह से छोड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने दस कलियाँ लहसुन की ली हैं, पाँच छः मैंने हरी मिर्ची ले ली है और एक इंच मैंने यहाँ पे अदरक का टुकड़ा ले लिया है। इन सारी चीज़ों को हम जो अदरक कूटने वाला होता है ना, उसमें कूट लेंगे। आप इसका पेस्ट ना बनाएं, या तो कद्दूकस करके लें या फिर कूट के लें, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब एक कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच के जितना हम सरसों का तेल डालेंगे और जब तेल गर्म हो जाएगा तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे इसमें, एक चम्मच के जितना कूटा हुआ धनिया डाल देंगे। ये मैंने साबुत धनिया को कूट के डाला है। इसके साथ ही हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच की जितनी हींग अच्छे फ्लेवर के लिए। यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को जो कूट के रखा है ना, ये भी इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची को उबालते समय नहीं डाला था। आप भी एक बार इस तरह से ट्राई करें, इस तरह से ना बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। उबालने से क्या होता है कि उसमें सारे फ्लेवर्स मिक्स हो जाते हैं और अलग से नहीं आ पाते हैं। तो यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को हम इसी तरह से कुछ मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक काट के ले लिया है। अब प्याज को हमें अच्छा सा सुनहरा कलर आ जाने तक और एकदम सॉफ्ट हो जाने तक भून लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर सुनहरा हो चुका है और प्याज भी हमारे काफ़ी अच्छे से गल गए हैं। तो बस इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे, अपने थोड़े से सूखे मसाले मिला देंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ जीरा पाउडर डाला है। फ्लेम को लो रखेंगे और इन सारे सूखे मसालों को कुछ सेकंड के लिए हम भून लेंगे। बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनेंगे, नहीं तो ये मसाले जो है ना वो जल जाएँगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इस साग में टमाटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर टमाटर डालना चाहें तो इसी स्टेज पर आप टमाटर इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे सारे मसाले अब अच्छे से भुन गए हैं। तो ये जो हमने साग को मैश करके रखा था ना, घोट के रखा था, ये सारा साग अब हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, जिससे कि जो साग है सारा जो मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और अच्छे से पक भी जाएगा। जो हमने मक्की का आटा वगैरह डाला है ना, वो भी इसमें अब बहुत अच्छे से पक जाएगा। अब फ्लेम को मीडियम करके हमें तब तक पका लेना है जब तक ये साग अच्छे से गर्म नहीं हो जाता है और वापस उबलना शुरू नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साग उबलना शुरू हो गया है। अब आप फ्लेम को लो कर दें, क्योंकि जब ये उबलता है तो काफ़ी छींटे भी मारता है। तो लो फ्लेम पे इसको थोड़ा इस तरह से बीच-बीच में चलाते रहेंगे और बस दो मिनट के अंदर अंदर ही हमारा ये साग बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो बस यहाँ पे दो मिनट हो गए हैं मुझे इसे पकाते हुए और ये साग हमारा बन के तैयार हो चुका है। ऑलमोस्ट ये तैयार ही है, लेकिन अभी बस हम इसमें एक फ़ाइनल तड़का लगाएंगे और आप साग की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी एकदम परफेक्ट आई हुई है। यहाँ पे मैंने एक तड़का पैन लिया है जिसमें डाल देंगे एक से दो बड़े चम्मच के जितना देसी घी। घी आप अपनी श्रद्धा के अनुसार डाल सकते हैं, आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डालें, कम पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं। जब घी गर्म हो जाएगा तो पाँच सात कलियाँ लहसुन की बारीक काट के इसमें ऐड कर देंगे और लहसुन की कलियों को हल्का सुनहरा हो जाने तक हम इस तरह से भून लेंगे। जब लहसुन की कली हल्की सी सुनहरी कलर की हो जाएगी तब हम इसमें ऐड कर देंगे दो तीन सूखी हुई लाल मिर्चें और बस इन लाल मिर्चों को भी डालने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसको घी में इस तरह से कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है सूखी लाल मिर्च को, नहीं तो वो जल जाती है। और बस अब इसी तड़के को हम इस साग के ऊपर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, ये हमारा मज़ेदार सा सरसों का साग बनके तैयार हो चुका है और इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। जो हमने इसमें अदरक लहसुन हरी मिर्ची को कूट के तड़के में डाला है ना, उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फ्रेंड्स अगर आपने इस तरह से कभी नहीं ट्राई किया है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये recipe आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें, उससे मेरे आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.